ये बाते करीबन 1986 की जब एक लड़का कैलास परवत में घूम रहा था। अचानक उसे पहारों के बीच से एक रहस्य में गुफा दिखाए दी। उस लड़के ने इसे नजरंदाज किया और आगे बढ़ गया। नजदीक जाने के बाद उसने जो देखा, जिसे देखने के बाद आपके भी रोंगते खड़े हो जाएंगे। उन्होंने देखा कि उस गुफा में अने को खजाना रखा हुआ है और जिसकी रक्षा एक बैल और एक शेशनाग कर रहा है। दोस्तों, ये घटना बिलकुल सची है और हैरान करने वाली है। आखिर कौन था वो लड़का, उसने उस गुफा तक कैसे गया और आखिर में उस लड़का के साथ क्या हुआ था, आखिर वो जिन्दा भी बचाया नहीं, इस रहसे से परदा उठेगा। इन सारी बातों को जानने के लिए इस वीडियो को बड़े ध्यान से और अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अद्बुद भारत दर्शन में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना न विश्व विख्यात पशुपतिनात महादेव मंदिर है। इसी मंदिर के पुजारी के घर पर एक पुत्र का जन्म हुआ जिसका नाम शंकर रखा गया। शंकर पंडितों के घर पर पैदा हुआ था। इसलिए बचपन से ही महादेव के प्रती भक्ती उसकी रग-रग में सम नाया करते थे। उनका कहना था कैलाश परवत की गुफा में हजारों साल पुराना एक खजाना मौजूद है जिसकी रखवाली स्वयम नंदी बैल और शेशनाग करते हैं। बचपन से ही शंकर को उसके दादा जी ने महादेव की भक्ती की प्रेरणा दी थी और कैलाश के रहेसियों के बारे में भी कई बाते बताई थी। अब जैसे जैसे शंकर बड़ा होता जा रहा था कैलाश की परिक्रमा करने की उसकी इच्छा भी और बढ़ रही थी और जब वो 24 साल का हुआ तब तक उसके दादा जी उसका साथ छोड़ चुके थे। परंतु दादा जी पर जाने वाले यात्रियों की चीनी अधिकारियों द्वारा चेकिंग की जाती है। जिसके बाद यात्रा का पहला पढ़ाव नायला होता है। शैम तिबबत में है जिसके बाद 262 किलोमीटर का सफर तै करके शंकर सागा तक पहुँचा। सागा के बाद प्रयाक तक पहु की कैलाश परिक्रमा शुरू कर दी। शंकर अकेला था उसके साथ वहाँ पर कोई भी नहीं था। वो भूखा प्यासा महादेव के भरोसे ही उस गुफा तक पहुचना चाहता था। जिसके बारे में उसके दादा जी बताया करते थे और जब उसने 10 किलोमीटर का सफर तै क कर लिया था। तब वो एक ऐसी गुफा तक पहुचा जिसे सामान्य आखों से नहीं देखा जा सकता था। उस गुफा में इतनी चमक थी कि उसकी चमक से उसकी आखें चौनधिया रही थी और उसी गुफा के बाहर एक नंदी वैल और शेशनाग पहरेदारी कर रहे थे। दिखने में बहुत दिवय और चमतकारिक मालूम हो रहे थे परंतु उन्होंने शंकर को जरा सी भी छती नहीं पहुंचाई। जिसके बाद शंकर अंदर गुफा में चला गया। शंकर ने अंदर जाकर देखा कि गुफा में बेशकीमती हीरे जवाराद जड़े हुए हैं और अरबों-खरबों का खजाना पड़ा हुआ है। परंतु वही दूसरी और साइड में बहुत सारे नरकनकाल भी पड़े हुए थे। शायद जो भी उस खजाने को हती आना चाहता था वो नंदी बेल और शेशनाग उनका वो हाल कर देते थे। परंतु शंकर के मन में इच्छा नहीं थी। उसने उस दिव्य खजाने के दर्शन किये और पुनह खाली हाथ बाहर लोटाया और पुनह अपनी परिक्रमा के लिए रवाना हो गया। नंदी बेल और शेशनाग भी उससे बहुत प्रभावित हुए क्योंकि ऐसा दिव्य व्यक्ति उन्होंने भी स चेशनाग करते हैं। जिसके बाद अगले 20 दिनों में शंकर ने कैलाश परवत की परिक्रमा संपूर्म की और अपने दादा जी के सपने को पूरा करके दिखाया। जब वो पुनह काठमांडू पहुचा तो वहां के लोगों ने शंकर का धूंधाम से स्वागत किया क्यों क्या करना चाहेंगे हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और ऐसी सत्य चमतकारी घटनाए देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो के साथ आप सभी दर्शकों को हर हर महादेव